दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि बच्चों को जो Antibiotic दी जाती है, जिसमें एक powder वाली दवा होती है और साथ में एक लिक्विड होता है, पानी होता है मिक्स करने के लिए, तो उसके क्या इम्पोर्टेंस है, उसकी क्या अहमियत है ट्रीटमेंट के अंदर, क्यों देना चाहिए और उससे क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, आपने एक दिन के बच्चे से लेके तकरीबन पाँच साल के बच्चे को जब भी दवाखाने में लेकर गए होंगे किसी बीमारी के लिए, तो डॉक्टर आपको एक दवाई ज़रूर साथ में देते हैं, जिसके अंदर एक powder अलग से होता है और पानी अलग से होता है। तो वो दवाई जो है वो होती है Antibiotic, मतलब कीटाणु को मारने वाली, जीवाणुओं को मारने वाली। डॉक्टर उसे इसलिए देते हैं कि बीमारी जो भी होती है वो Infection से Infection से होती है, Bacteria के, वायरल के, यानी कीटाणु जब हमारे ब्लड में चले जाते हैं तो वो बीमारी पैदा करते हैं। तो हमें बीमारी का अगर इलाज करना है तो वो जो कीटाणु है, जो Bacteria, उनको मारना ज़रूरी है और उनको मारने के लिए डॉक्टर हमें Antibiotic देते हैं। अगर एडल्ट रहे, बड़े लोग रहे तो डॉक्टर टैबलेट देते हैं। अगर एक महीने से एक महीने का बच्चा है या एक दिन का बच्चा है या पाँच साल तक बच्चे हैं जो टैबलेट नहीं खा सकते, ऐसे लोगों को डॉक्टर ये powder वाली दवाई लिख कर देते हैं, जिसमें powder और पानी अलग अलग होता है। तो मैंने अपने प्रैक्टिस में देखा कि 40 परसेंट लोग जो है, 40 परसेंट लोग जो है वो Antibiotic का कोर्स पूरा ही नहीं करते। खासकर बच्चों के अंदर तो कई माँ बाप जो है वो Antibiotic की दवा लेकर ही नहीं जाते, मेडिकल पर पूछ लेते कि भाई खांसी की कौन सी है, सर्दी की कौन सी है, बुखार की कौन सी है, वो लेकर चले जाएंगे और Antibiotic की की दवा लेकर ही नहीं जाते। कई लोग लेकर तो चले जाते हैं, लेकिन उसको मिलाने के बाद में जो उसका तरीका है देने का उस हिसाब से नहीं देते, या कई बार बच्चों को उसका टेस्ट पसंद नहीं आता, बच्चा पहली बार उल्टी कर देता तो देना बंद कर देते हैं। कई बार Antibiotic की वजह से किसी को थोड़ा लूज़ मोशन हो जाते हैं पहले डोज में, तो फिर माँ बाप फिर भी देना बंद कर देते हैं। तो देखिए, अगर आपने Antibiotic नहीं दिया तो आपकी बीमारी, आपके बच्चे की बीमारी ये जल्दी ठीक होना नहीं है। क्योंकि मैं अपने पेशेंट को मिसाल देता हूँ कि अगर हम चाय बना रहे हैं और आपने कितना भी अच्छा अगर उसमें दूध डाल दिया, शक्कर डाल दिया, अच्छे से उबाल भी दिया, लेकिन आपकी चाय नहीं बनना है। क्यों? क्योंकि आपने उसमें पत्ती ही नहीं डाली। चाय की पत्ती के बगैर जिस तरह से चाय नहीं बन सकती, उसी तरह से अगर इन्फेक्शियस डिसीज़ है तो बगैर Antibiotic के बीमारी ठीक नहीं हो सकती। अगर Antibiotic अगर नहीं देंगे आप, सर्दी खांसी अगर बच्चे को है, अगर Antibiotic अगर टाइम पे नहीं मिली प्रॉपर Antibiotic, तो वही सर्दी खांसी निमोनिया में भी बदल सकती है। और जो पेशेंट आपका तीन दिन में अच्छा होने वाला था, वही पेशेंट को आपको फिर एडमिट करने के, हॉस्पिटल में एडमिट करने की, हॉस्पिटलाइजेशन करने की ज़रूरत पड़ सकती है। और जो कोर्स आपका डेढ़ सौ दो सौ रुपये में हो सकता था, उसी के लिए फिर आपको हज़ारों रुपये खर्चा करना पड़ सकता है।
और जो मानसिक त्रास और जो फिज़िकल एक्सर्शन हो जाता है वो अलग से हो जाता है। तो आपको जो है जब भी आपका डॉक्टर Antibiotic दे, powder वाली दवा दे, आपको ज़रूर ज़रूर उसे देना है। अगर हाँ कुछ इश्यू होते हैं, जैसे बच्चों को लूज़ मोशन लगते हैं या बच्चे को फ्लेवर पसंद नहीं है, बच्चे को अगर उसका टेस्ट पसंद नहीं है, बच्चा वॉमिटिंग कर रहा है, उससे उल्टी कर रहा है, तो आप ज़रूर अपने डॉक्टर से डिस्कस करिए, उसका अल्टरनेट ढूंढिए। बहुत सारे अल्टरनेट मेडिसिन आते हैं, बगैर powder वाले Antibiotic भी आते हैं और उसमें कुछ टैबलेट भी आते हैं Antibiotic के, तो आप वो दे सकते हैं। लेकिन आपको Antibiotic देना ही देना है, वो चाहे किसी भी सूरत में दो, चाहे powder से powder और पानी वाला मिला कर दो, चाहे बगैर powder वाले जो Antibiotic आते हैं वो फिर आप अपने डॉक्टर से लिख कर लो, या फिर आप जो है उसको टैबलेट फॉर्म में लो, लेकिन अपने डॉक्टर से डिस्कस करके Antibiotic आप ज़रूर लें। अगर Infection डिसीज़ है, डॉक्टर को लग रहा है कि इसको Antibiotic की ज़रूरत है, डॉक्टर आपको लिख कर देता है, तो आप उसे ज़रूर दें। दोस्तों आज हमने Antibiotic में बारे में बात किया। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी क्यूरीज हो तो हमें ज़रूर व्हाट्सअप कीजिए, और अगर ये वीडियो काम का लगे तो ज़रूर शेयर कीजिए, और हमारा चैनल Dr Jibrail Washim ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye.